दोस्तों नमस्कार मैं हूँ गौरवरोडा और आप सभी का मेडी बाइट्स पर फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम डिसकस करेंगे एर कंडिशनिंग के बारे में अदर वो एक तो हीट को बाहर निकालते हैं दूसरा इतने बेसिक एर कंडिशनर्स आपको देखने के मिलेंगे वह आपकी एर को ड्राय बना देते हैं तीसरा यह जो काम करते हैं और एक एर फिल्टर लगा रहता है जो की एर की डस्ट को फिल्टर करने के बाद बाहर करता है इवन आजकल air conditioners के अंदर ऐसे pre-filters लगे आ रहे हैं जो कि air से dust के साथ साथ bacteria को भी capture कर लेते हैं अब आपको पता है इतनी गर्मी हो रही है अगर आप बाहर जाएंगे इस time पर लू लग रही है इस time पर लू लगने के time पर heat stroke जैसी बिमारिया जो हो सकती हैं आपको तो air conditioner ऐ ऐसे तो आपके लिए फायदे मंद ही है आपने इवन ये भी देखा होगा कि hospitals के अंदर air conditioner यूज होते हैं तो hospitals के अंदर जो air conditioner यूज होते हैं वो 24 घंटे तक air conditioner यूज होते रहते हैं अगर ये air conditioner हमारे लिए फायदे मंद नहीं होते हैं हमारी बाड़ी को इतना नुक्सा के अंदर वो यह जैसे मैंने आपको बताया इसकी बेसिक फंक्शन जो होती है उसी में डिहुमिडिफिकेशन हो जाती है एयर की यानि एयर से मॉइस्चर जो है उसको यह बाहर करता है तो जब यह एयर से मॉइस्चर को कम कर देता है जिस रूम में आप हो अगर आपके प्योंगर चैंसे बढ़ जाते है इसके अंदर मॉइस्चर सुकने के चांसे बढ़ जाएंगे तो अगर आपका निजल इसल रोम सीरिफ में कोई प्राइब्लम रही है आपने सर्विस नहीं करवाया आपने एर कंडुशनर को ठीक-से काफी टाइमसे नहीं साफकी हैं उसके filters तो यह बिल्कुल possible है कि air conditioner के अंदर से ही bacteria निकल के environment में आएं और वो bacteria जल्दी आपको infect कर देंगे क्योंकि आपकी body से moisture lose हो चुका है आपके nasal septum से आपकी नाक में से पानी सुख चुका है जो कि एक physical barrier था barrier कैसा कि जो bacteria को अंदर जाने से रोक रहा था तो ऐसे bacteria अंदर जाने के chances बढ़ते हैं infection के chances कभी कभी बढ़ जाते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आप AC की service time पर करवाएं और एक चीज़ का बात का ध्यान और हमें रखना है कि जब भी हम किसी air conditioning room से बाहर गर्मी वाले रूम में जा रहे हैं तो हम पहले एक normal temperature पर आ जाएं जनरल हम करते क्या है आप नॉर्मल कमरे में air conditioner पर बैठे हो अचानक से आप गर्मी वाले जगे पर चले जाते हो तो अचानक से जो यह heat से cold से आप change करते हो अपने body का temperature उससे आपकी body को नुकसान हो सकता है तो इससे हमें बचना होगा कहीं न कहीं इवन बच्चे जो हैं वो जल जातर ऐसे करते हैं बच्चों को यह सब करने temperature पर अपनी body को ले आएंगे उसके बाद आप बाहर जाएए इवन अगर आप गाड़ी में भी एसी चलाके बैठे है एर कंडिशनर ओन करके बैठे है तो चिल्ड मत कीजिए उसको कई लोगों को मैंने देखा है वो अपनी गाड़ी का air conditioner बिल्कुल high mood पे चलाते हैं full cooling पे चलाते हैं लेकिन ऐसा हमें नहीं करना चाहिए कि गाड़ी से सीधा जब आप बाहर निकलेंगे तो सीधा आपको heat पड़ेगी आपकी body एकदम से temperature change करेगी जिससे कि आपको infection का खतरा भी बढ़ जाएगा तो कुछ इन सब बातों का अगर हम ख्याल तो air conditioner कहीं भी हमारे लिए खतरनाक नहीं है सिर्फ उसकी service आपको proper करा के रखनी है और अचानक से आपने temperature change नहीं करना है तो दोस्तों आपको समझ में आगया होगा कि air conditioner से हमें कोई खतरा नहीं है सिर्फ कुछ अगर बातों का हम ख्याल रखे तो उमीद करता हूँ मेरा आ पीचे subscribe बटन के साथ bell icon भी दिखाई दे रहा होगा तो notifications आपको मिलते रहेंगे अगर आप bell icon को press कर देते हैं मेरी video like कीजिएगा अगर आपको फसंद आई तो thank you so much